हेलो फ्रेंज मैं सुझीद कुमार सिंग आपका स्वागत करता हमारी यूटूब विडियो टिक्टोरियल में जहां आप सीखते हैं कम्प्लीट एडवान सेक्ट्स दोस्तों आज हम आपको एक एक बहुत ही बहुत ही त्रिक्स बता रहा हूं कंट्रोल प्लस एंटर का जिसे काफी टाइम वेस्ट बचे गा जो परबाग जाता है काफी टाइम बचेगा तो बिना टाइम वेस्ट की हुए हम आपको बताते हैं कि पहले प्रॉलम क्या है तो इस पर पो समझना सबसे पहले जोड़ी है आप देख रहें मेरे पास सेल्स का सीट है जो कि डेवाइज की ज सेल्स की जई है और यहां पर सेल्स फिगर है दूसरे सीट में में पास पर्सन के टार्गेट है एक छोटा सा डंबी डेटा है ताकि आप इजली एकस्प्लेइन कर सको मैं आपको आप इजली समझ सके अब मुझे करना क्या है कि मुझे हर एक दे के बाद उसकी टार्गेट का पर्संटेज चाहिए तो हमें अगर मैनुवल करी जाए तो सबसे पहले डे वन के बाद हम एक कॉलन को इंसर्ट करेंगे और यहां पर अप्लाई करेंगे वी लुक आप जिससे हमें इस पर्सन का डेटा टार्गेट वाली सीट से लुक अप होगा तो वी लुक आप आप ल पर्संटेज के सेंबर लगाएंगे और यहां पर टार्गेट पर्संटेज जो भी है और ढालेंगे इस काम को करने के लिए आपको एक को करने के लिए बहुत ही स्पीड करोंगे तो कम से कम लगेगा अब सोच लीजिए ऐसे डे वाई जो फिधाल को में डेटा अब 30 देज का लगा सकता है हो सकता है कि पूरे साल का रेटा हो कई साल का रेटा हो तो आपको वाइन वाइन करना बहुत ही टिपकलिट हो जाएगा बहुत ही जादा टाइम कंजूम करेगा तो अगर प्रॉब्लम अच्छी लगी है तो फिलीजिए एक बार चनल को सस्क्राइब करने और नोटिफिकेशन को आउन कर ले और अगर इसका सॉलूशन अच्छा लगेगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा तो सॉलूशन क्या है तो सॉलूशन के लिए हम बढ़ते हैं आप एक बहुत ही अमेजिंग आप पता चल रहा है कि किस तरीके से हम एक कॉलर के बाद एक नया कॉलम एड कर लेते हैं तो हमने सिक्वेंस नमबर दे दिया और इसी को यहां से उठाया और और यहां पे पेज़ कर देंगे इस पो सेलेक्क कर लिजे कोपी कीजिए और इसी के बगल में पेज़ कर देजिए तो हर नमबर दो बार डिप्टेट है एक यहां एक बार है और यहां पर दूसरा यहां पर है और एक के नीचे डेटा है और दूसरी के नीचे ब्लैंक रो है अगरना है हमें सॉर्ट करना है और बोलेगे सॉर्ट तो लेफ्ट टूराइट होले जिस री होगा जी हां लेफ्ट भौन होता है कैसे यहां सॉर्ट फिल्टर कसित्र शॉर्ट और यही पर उपर और Очी creator अर्वश पर शॉप्सम और उपर यहां बाइड बार दूर्ट सॉ बाद हम रो वन को सेलेट करेंगे एंड देन लेकिन ध्यान लगेगा आप स्लेट नहीं किजिएगा अपना नेम को बना नेम भी शॉट कर देगा बहुत अची कूल तिंग है रहा लेकि हमने छोटी सी गलती कर दी हमने हेडिंग नहीं डाला यहां पे तो हम यहां पे लोग को बताना भूल गया था कि आप मारी मॉवाइल एप को भी डानलूड कर सकते हैं जहां पर सारे सिक्वेंस ली कोर्स के वीडियो जाप को मिलेंगे हो बहुत ही मिनमम प्राइज में जी हां हमने पूरी के पूरी एडवांस एक्सल बीवी माइप्रों एक्स डेटावे सब्सक्राइब कर सकते हैं तो फटाफोर्ट वीडियो के नीचे डिस्टिन लिंक में लिंक दिया हुआ है उसको डाउनलोड कर ले तो हमने कर लिया है और यहां पर हमने इसको सेलेक्ट कर लिया और यहां हम चले गया कस्ट फिल्टर में कस्टम सौर्ट पे सब्सक्राइब करना है तो कोई बात रही हमें एक बात और डेटा को सेलेक्ट करते हैं और यसी में फाइन एन्ड सलक्ति में होता है को तो स्पेशल अब इस गो geweं है और यहीं पर होता है पलैंग अब देखिए हमने सारे के सारे ब्लाइंग सेल को सेलेक्याय है यहां एर्वी ब्लैंग सेल you select करना होगा और इसका मैं इसको नॉर्मल एंटर करते हैं तो जहां पर सेलेक्टेड था उसी पर अप्लाई हो तो नॉर्मल एंटर के जगहा पर मैं कंट्रोल एंटर प्रेस करूंगा कंट्रोल एंटर से क्या होगा कि यह फॉर्मूला कॉपी पेस्ट हो जाएगा एवरी स्लेक्टेड सेल अभी क्या होता है अब मताते हैं को जैसे एक एरिया को आपने सेलेक्ट कर लिया तो उसमें आप तुछ भी टाइप करके एंटर मारते हैं तो एक्टिव सेल के नीचे आ जाता है जो वाइट होता है उसमें लेकिन अगर आपने इसी को कंट्रोल एंटर मारा तो सेलेक्टेड सेल में एक कॉपी पेस्ट हो जाता है अब इसके उपर हम परसंटेज का सेंबल अपलाईगा इसको करने में काफी टाइंग अगया पर आपको समधाते हुए मैंने किया तराजा टाइम लगा बड़ आप इसको एक मिनट से भी कम टाइम में कर सकते हैं घंटों का काम हमने आपके साथ मिन्टों में करके दिखा दिया जी हाँ इस इस एडवांस एक्सल क्योंकि बहुत बच्छे पुछते कि एडवांस एक्सल जो है वह आपका नॉमल वही एक्स कि सिखा सकता है मैं इंडिया का पहला ओनवाइं टेंपर कर रहा हूं और 2007 से मैं दे रहा हूं चलती उस समय से सब्सक्राइब करें तो नीचे देखिए लिंक दिया होगा आफ़र आफ़र में मुवाइल आप डाउनलोड करें कुर्सेज को देखें अब कुर्सेज करना है तो परचेज भी कर सकते हैं तो फिर आफ़र आफ़र डाउनलोड किजिए और कोई को भी प्रॉलम हों को भी दिखकत हो मुझे कॉल कर लीजिए मैं नंबर स्क्रीन पर दिखा है मैं आपके लिए अपना फोर मेंशा आउन गरके रखूंगा थैंक यू बाइबाई